तो गुट मॉर्निंग और विलकुम बाक टू शीदल स्प्लेट स्टोरी आज हम बना रहे हैं क्यूज़े क्विसटिला आज में काफी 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 जादा टाइम बाद शूट करें हूं यहाँ हम ठोड़ई शी प्रेपेरेंशन देख पाओगी यहाँ थोड़ शी तो क्विसेली बनती है या तो टोड़ रोटि से या तो से हमाली left over roti से तो आज हम बनायेंगे left over roti से तो चलिए आपको मैं दिखाती हूं यह है हमारी एक रोटी, एक चीज क्यूब, थोड़े बहुत वेजिटेबल्स, शेजवान चत्नी और हाँ एक आलू, इतना ही है, तो हम सबसे पहले एक कड़ाई में लेंगे थोड़ा सा घी, यह क्यों ले रहे हैं, अगर आपके पास कोई दूसरी बच्ची हुई भाजी है, तो आप वो भी लगा सकती हो, हमने घी गरम होगया है, इसमें हम सबसे पहले डालेंगे, राई, छिक है, उसके बाद हम डालेंगे थोड़ा सा जीरा, फल्डी, लाल मिल, ठीक है, अब हम इसमें डाल देंगे हमारा आलो, तो अब इसमें हमने यह देखिए, हमारा आलो रेडी हो गया है, और इसमें हम डाल देंगे अब हम क्या करेंगे, यह जो रोटी है, इसे हम इसे फोल करेंगे, एक साइड से, उसे काट लेंगे, इसे पोलेंगे, वे एक साइड से काट लेंगे, उसे काट, अब एक तरफ हम लगाएंगे यह सेजवान चटनी अच्छे से लगानी है इसे अब यह हो गया एक तरफ अब यहां हम लगाएंगे आलू की भाजी तो यह हमारी आलू की भाजी अब आलू की भाजी की जगा आप कोई भी अपने घर में जो बच्ची भाजी होगी आप उसे भी ईजी लगा सकते कोई उसमें प्रोब्लम नहीं है मेरे पास कोई भाजी नहीं थी तो मैंने आलू की भाजी बना लेंगे इसली प्रियों सबसे है बनाने में है अब है कि अहां हम डालेंगे वेजिटीबल यह रिखे यह मेने पतले-पतले गाजर के तुकडे हैं थोड़े से कैबिज, और थोड़े से शिम्ला मिर्च, तो यहां हमने शेज़बान लगा दिया है यहाँ है हमारी आलो यहाँ हे वेज जादा पसंद है अमूल, सबकि अपनी अपनी चॉइस होती है आप इसमें चडार चीज आपको जो भी चीज पसंद है आप वह भी यूज कर सेकते हैं जनरस अमाउंट आफ चीज हम ग्रेट करतेंगे चीज एक अच्छा फ्लेवर आजाएगा और बच्चों को भी अच्छा लगता है चीज इससे क्या वह रोटी और भाजी सब खावी लेंगे और यह हल्दी भी रहेगा तो यह देखें यह मैंने एक पूरा चीज इसमें ग्रेट कर दिया आप चाहे तो अपकम यह साधा अपने प्रिफरेंस के साफ से भी कर सकते हैं तो अब हम इसे ऐसे फोल्ड करेंगे ताकि एक ट्राइंगल का शेप ले ले अब यह हो गया है अब इसे हम थोड़ा सा सेक देंगे अब हमने तबा चालो कर दिया उस पर हम थोड़ा सा बटर लगाएंगे आपकी मर्जी आपको कितना बटर डालना है कितना नहीं डालना है अब हम इसे रखके थोड़ा सा तबे पर गरम कर लेंगे ताकि यह आराम से चीज भी मेल्ट हो जाएगे इसमें और यह हलका सा क्रिश्पी भी हो जाएगा अब इसे हम टरन करेंगे ताकि यह दूसरे साइड से भी अच्छे से हो जाए यह देखिए अपना बढ़िया एकदम सिक्का है बच्चों को भी अच्छा लागेगा देखके और यह टेस्ट में तो एकदम यमी होता ही है अब मैं इसे आपको काटके दिखाते हूं कि आपको भी समझेगा यह कैसा है तो छोली आईए इसे काटके देखते हैं देखना अब देख सब चीज कैसे मेल्ट हो गई आराम से जब मैसे से और यह देखिए यह हमारा फोर लेयर आलो वेजिटेबल्स चीज और चट्मी काफी यम ही लग रहा है ना झालो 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 झालो